हलो दोस्त रर्सी हूगली एस डबलू आर क्या चलना है सबसे खतरनाक जोड में चार दिन का पीटी हो चुका है सबसे ज़्यादा क्वालिफाई करने वाला जोन यही है और कितने कॉम्णिटी वाई कंडिडेट क्वालिफाई कर गए यूर एस एस फी डबलू एस तो दिखने के वह पता चलेगा क्योंकि अभी तक तो आज के बाद अब किलियर होगा तो यहां पर डबलू सी आर का हमने जो पीटी का भी डिटेल निकाला है उस डिटेल के हिसाथ से यहां जो कंडिडेट अभी तक क्वालिफाई कर रहे हैं टोटल अभी भी 86.8% कंडिडेट क्वालिफाई कर रहे हैं और आज का और रिजल्ट भी उसी तरह से है 244 क्वालिफाई 381 डिश्क्वालिफाई हुए पहले दिन 243 क्वालिफाई 1888 क्वालिफाई दूसरे दिन 291,224, 351 और 243 यानि क्वालिफाई रैस यूओ यह 2000 के आजपास भी उपर में बना हुआ है और डिश्क्वालिफाई आज सबसे ज़्यादा 391 है हलाकि क्वालिफाई भी तीन सो एकी सो चालिस है थोड़ा परसेंटेज में तो कम है लेकिन फिर भी बहुत हाई है जिसके कारण से 88 से 86 परसेंट तक आया है यहाँ वेकेंसी 7,067 है तो एक न्यूज हो गया कि 7,167 से ज्यादा 3887 कंडिडेट क्वालिफाई कर गया है लेकिन अभी डाइडेक्ट नहीं होता इसमें कम्निटी भाई होता है कटक कितने कम्निटी के कंडिडेट है कितने कम्निटी का वेकेंसी है वो भी मैटर करता है CCA का भी कुछ वेकेंसी है जो इस PT के अलावा होगा तो अब तक हमारे पास जो डाटा आगया चार दिन का उसमें यूर का जो अभी तक क्वालिफाई है पहले 187 फिर 209 और 158 और दो तारीक कोई कंडिडेट नहीं था यानि यूर की तोटल डाटा देखेंगे तो अभी तक 554 कंडिडेट क्वालिफाई है यूर के PT में कितने गये थे 914 कंडिडेट थे उसमें से 500 कुछ कंडिडेट जो हमें बात किया ये क्वालिफाई कर चुके हैं अभी तक हो सकता है बाकी कंडिडेट डिस्क्वालिफाई कर गए हो लेकिन इतना नहीं होंगे कुछ अपसेंट भी होंगे और अपसेंट के अलावा भी कुछ कंडिडेट ब्लॉग डेट का भी एट करते होंगे एस्टी में 366 कंडिडेट थे एस्टी में 1693 ओवी सी में 10397 और EWS में 2989 कंडिडेट थे और टोटल 191578 कंडिडेट थे तो अब 3600 वाला कंडिडेट का देखते हैं क्या लाए तीम चार दिनों को पीटे के बाद 3600 में 787 अभी तक तो क्वालिफाई हो चुके हैं ती चार दिनों में इस्टी कम्योंटी में अठाइस चफटाट और टाजा करगए हैकि तेटने मेंशे fertाइसाइसाइसे और 6003 का ब्रेक अगर यहां से देखेंगे तो पहले दिन यहां पर आपके क्वालिफाई हुए थे 1335 यहां से 1568 और दूसरे 1526 और 1554 यानि पहले दिन छोड़ दे तो बाकी दिन 1500 से ज्यादा क्वालिफाई हैं यानि टोटल 6003 कंडिडेट क्वालिफाई कितने में से से ओभी सी कर गए तो टोटल 10397 में से बाकी अपसेंट बगेरा उन्नी उन्तिस और अठासी इडब्लूएस में से अभी क्या कंडिशन है इसको भी एक बार देख लिया जाए तो यहां पर अगर इडब्लूएस का अगर आप देखेंगे कि कितने कंडिडेट पीटी में पहुंच चुके थे यहां पर तो 1952,7,193 और 212 कंडिडेट तीनो दिन मिला के अगर देखेंगे तो 807 कंडिडेट क्वालिफाई कर गए हैं कोई ऐसा कमुनिटी है जिसमें अभी कहते कि वेकेंसी से जादा क्वालिफाई कर गए हैं तो यहां पर देखिएगा कि यहां जो वेकेंसी है total अगर कहें यहां पर तो देखिए EWS में भी अभी तक करीब चलिब जितने पौस्ट है उतने से ज्यादा कंडिडेट क्वालिफाई कर गए हैं साथ देखिए पर पोस्ट है साथ सो पंद्रह और क्वालिफाई करने वाले अभी तक कि पूरा हो गए यूर में 554 है लेकिन यूर में बाकी कम्यूनिटी से आएंगे तो इसको आप आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि यूर के पूरे सीटों का है वोट ओवी सी में 6003 कंडिडेट क्वालिफाई हो गए यहां पर और ओवी सी में टोटल पोस्ट अगर देखेंगे तो आपका कम्यूनिटी भाई एक बार बीना देखे 2006 वेकेंसी है मातर 2006 वेकेंसी है और 6000 हो गए तीन गुना कंडिडेट अभी हो गए अभी पीटी पूरा बाकी है उसके बाद एस्टी में 557 कंडिडेट है और अभी क्वालिफाई 700 हो गए यानि जितनी वेकेंसी है उससे ज्यादा हो गए यानि करीब करीब कहें एस्टी में 236 कंडिडेट क्वालिफाई हुए है और एस्टी के वेकेंसी 557 है एस्टी में 1000 इतना है तो इसके 500 कुछ क्वालिफाई हुए यानि अभी तक में OBC और EWS दो कम्यूनिटी में कंडिडेट जितने पोस्ट है उससे ज्य हैं यहां में स्टेफ हो गया साथ 236 यह अभी कम है पोस्ट के अलावा लेकिन बाकि ए दोनों में अभी जादा हो गए अभी पीटी बहुत बाकी है पीटि की दिन के बाकी है यानि यह नि पर एकक्वाला और यह लास्ट वाला दिन तो एकदम बिल्कुल छे है या साथ है साथ है ब्लॉक डेट के रूप में लिया है इसमें कंडिडेट कम है यानि अभी में रूप से चार दिन की पीटी और बाकी है थैंकी जाने